Hello and welcome you all मैं हूँ Dhananjay. इसी महीने के पाँच तारीख को यूएस में इलेक्शन है और किसी भी पॉलिटिशियन के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होता है चुनाव, और उसमें से भी अधिक उस चुनाव को जीतना। तो जैसे जैसे यूएस में चुनाव का डेट नजदीक आ रहा, वैसे वैसे अब ट्रंप को ऐसा लगने लग गया कि जो इंडियन अमेरिकन है उसमें से भी खास करके जो हिंदू रिलीजन को फॉलो करते हैं उनके ऊपर बीते कुछ सालों में काफी अत्याचार हुआ। तो यहाँ पे जो इनका कहने का मतलब है वो ये है कि अगर इस वक्त ट्रंप प्रेसिडेंट होते यूएस का, तो जो अत्याचार यूएस में हिंदुओं के ऊपर हुआ वो इनके टाइम पीरियड में नहीं होता। मुझे यहाँ पे कहने की जरूरत नहीं है कि ये सारे जो स्टेटमेंट्स होते हैं ये कंप्लीट तरीके से एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट होते हैं जिसकी वैलिडिटी तभी तक रहती है जब तक कि चुनाव रहता है। इस वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर में ट्रंप की ऐसी कौन सी मजबूरी है जिसके कारण ये यूएस में हिंदुओं को अट्रैक्ट कर रहे हैं। इसी साल के अगस्त के महीने में बांग्लादेश में तख्ता पलट होता है और जैसे ही बांग्लादेश में तख्ता पलट होता है वैसे ही बहुत ही टारगेटेड तरीके से वहां के जो माइनॉरिटीज हैं उन पे अटैक्स होते हैं, उनके रिलीजियस प्लेसेस को जला दिए जाते हैं, उनके प्रॉपर्टी को नष्ट कर दिया जाता है। और ऐसा नहीं है कि ये जो अटैक्स हुए हैं ये सिर्फ हिंदुओं के ऊपर हुए हैं, तमाम तरीके का जो माइनॉरिटीज बांग्लादेश में रह रहे थे उनके ऊपर भी हुआ और बहुत सारे जो अटैक्स थे वो मुस्लिम्स के ऊपर भी हुआ। तो यहाँ पे जो हमें समझने वाली बात है हमारे लिए वो ये है कि बहुत बार जो अटैक्स होते हैं वो रिलीजन के बेसिस पे भी होते हैं और बहुत बार जो अटैक होते हैं वो इसलिए भी होते हैं ताकि उनको पता होता है कि आप किस पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते हैं या आप किस पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करते हैं। बांग्लादेश में जो माइनॉरिटीज थे वो बहुत हद तक शेख हसीना को सपोर्ट करते थे, तो ये भी वन ऑफ द रीजन थे कि क्यों इनके ऊपर अटैक्स हुए। जहां तक बात किया जाए माइनॉरिटीज के बारे में, चाहे वो भारत के हो या दुनिया के किसी भी हिस्से में, अगर वो माइनॉरिटी ग्रुप काफी स्ट्रांग होता है इन टर्म्स ऑफ फाइनेंस या उनका काफी अच्छा बिजनेस में इन्वॉल्वमेंट होता है, तो उनका जो रिस्पेक्ट या उनका जो डोमिनेंस होता है वो जो उस देश या उस सोसाइटी में जो मेजोरिटी होते हैं उनके भी ऊपर होता है। कहने का मतलब है कि भारत में भी कुछ ऐसे माइनॉरिटीज हैं जिनका काफी अच्छा बिजनेस में होल्ड है, यानी कि बहुत बड़ा जो देश का इकॉनमी है वो उनके सहारे ही चलता है। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि आपके ऊपर अटैक सिर्फ इसीलिए नहीं होते हैं क्योंकि आप माइनॉरिटी हैं, आपके ऊपर अटैक्स इसीलिए भी होते हैं क्योंकि आप कमजोर हैं। बहुत सारे ऐसे माइनॉरिटीज हैं, चाहे आप भारत की बात कर लें या पूरे दुनिया की बात कर लें, जिनका फाइनेंस या जिनका इकोनॉमी के ऊपर अच्छा पकड़ है, जिनके बिजनेसेस काफी सारे फैले हैं, उनके सामने सभी कोई घुटना टेकता है। तो जब भी हम माइनॉरिटीज के बारे में बातें करें तो हम सिर्फ किसी एक पॉइंट को पकड़ के हम बातें ना करें, बल्कि हम पॉसिबली उस चीज को समझने के लिए सभी एंगल्स का हम सहारा लें। और साथ में जहां तक बात किया जाए ट्रंप के बारे में, तो यहां से लगभग एक महीना पहले ट्रंप ने Kamala Harris के बारे में कहा था कि अगर किसी भी तरीके से Kamala Harris जीत जाती है तो व्हाइट हाउस से करी का स्मेल आएगा। कहने की जरूरत नहीं है कि जो करी फूड होता है वो भारत का फूड है। तो यहाँ पे अगर किसी को भी ऐसा लगता है कि ट्रंप बहुत ही कंसर्न हो चुके हैं हिंदू से या किसी भी और माइनॉरिटी से, तो ये सोचना अपने आप में काफी व्यर्थ है।
इनके लिए सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इनको बस चुनाव जीतना है, जो कि किसी भी देश के किसी भी पॉलिटिशियन का जो सबसे इंपॉर्टेंट एजेंडा या टारगेट होता है। एज एन ऑब्जर्वर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हम ये जानें कि आखिर में क्यों डोनाल्ड ट्रंप हो गए या Kamala Harris हो गए, वो Indian Americans को अट्रैक्ट करना चाहते हैं। तो हमें कुछ बेसिक बातों का हमें ध्यान रखना है। Democratic Party से बिलोंग करते हैं आपका Kamala Harris या जो बाइडन और रिपब्लिकन से बिलोंग करते हैं डोनाल्ड ट्रंप। जहां तक बात किया जाए Democratic Party के बारे में तो इनका जो आइडियोलॉजी है वो बहुत हद तक इनको यूएसए का लेफ्ट विंग माना जाता है। और जहां तक बात करें हम ट्रंप का या रिपब्लिकन का, तो ये वहां के राइट विंग में काउंट होते हैं। तो अब तक का जो ट्रेंड देखा गया था उसके हिसाब से जो Indian Americans हैं वो मोस्टली आपका फेवर करते हैं Democratic Party को। लेकिन साल 2020 के बाद जो वोटिंग पैटर्न है उसमें चेंज देखने को मिला, जहां पे बढ़ चढ़कर जो अब जो Indian Americans है उनका इंटरेस्ट रिपब्लिकन के तरफ आया। तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों डोनाल्ड ट्रंप ये चाहते हैं कि Indian Americans उनको वोट करें। इंडियन अमेरिकन लोगों का यूएस में जो पॉपुलेशन है वो लगभग 52 या 53 लाख के आसपास पड़ता है और उसमें से भी जो एक्टिव voting में पार्टिसिपेट करेंगे वो कुछ आपका 26 से 27 लाख के आसपास पड़ता है, जिसके बारे में ये मेजरली माना जा रहा कि इसमें तमाम लोग वोट में पार्टिसिपेट करेंगे और जो लोग वोट में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे वो या तो बच्चे हैं या तो किसी भी कारण से उनके पास वोट देने का अथॉरिटी या उनके पास राइट नहीं है। तो इसीलिए भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, चाहे वो रिपब्लिकन हो या डेमोक्रेट हो, कि वो लोग क्यों Indian Americans के पीछे पड़े हुए हैं और बढ़ चढ़कर जो इंडियन फेस्टिवल्स या जो हिंदू फेस्टिवल होता है उसको वो लोग मनाते हैं। ना ही सिर्फ उसको मनाते हैं बल्कि उसको बढ़ चढ़कर प्रमोट करते हैं, ताकि किसी भी तरीके से जो Indian Americans रहे उनका एक जो लगाव रहे वो उनके साथ बना रहे। और साथ में जब ट्रंप ने अपना इलेक्शन कैंपेन को शुरू किया था तो शुरुआत के काफी दिनों तक इनका कोई खास अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, लेकिन एक जो बहुत बड़ा चेंज देखने को मिलता है वो तब मिलता है जब इनके ऊपर पहली बार असैसिनेशन का अटेम्प्ट होता है। तो उसके बाद बहुत बड़ा एक जो मोमेंटम शिफ्ट होता है वो इनके तरफ हो जाता है। और उसी टाइम पीरियड में इनके बहुत सारे ऐसे भी स्टेटमेंट्स थे जहां पे ये इसराइल के अगेंस्ट कह रहे थे, लेकिन एक समय के बाद ये बहुत हद तक प्रो इजरायली स्टेटमेंट्स इनके आने शुरू हो गए। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि ट्रंप का विचार कोई खास बदला नहीं है, चाहे वो भारतीयों के लिए हो चाहे वो दुनिया के और भी किसी देश के लिए हो। इनका जो फोकस है वो बस इसी बात को लेके है कि किस तरीके से इनको अधिक से अधिक वोट मिले और किस तरीके से ये दोबारा से यूएसए के प्रेसिडेंट बने। और इनका इस कॉन्फिडेंस के पीछे का जो वजह है वो है सर्वे, यानी कि साल 2020 के बाद मल्टीपल टाइम्स अलग-अलग टाइम पीरियड में सर्वे हुए जहां पे ये मालूम पड़ा कि वैसे वोटर्स जो किसी भी तरीके से डेमोक्रेट को वोट करते थे उनके विचार में एक शिफ्ट हुआ और उस शिफ्ट के कारण ऐसा देखने को मिल रहा कि ये सारे लोग अब रिपब्लिकन को वोट कर सकते हैं। तो ये सारे जो स्टेटमेंट्स दिए जाते हैं जहां पे बढ़ चढ़कर हिंदू फेस्टिवल को सेलिब्रेट करना हो गया हो, या किसी एक स्पेसिफिक रिलीजन को प्रमोट करना हो गया हो, या उनके बारे में कुछ अच्छा कहना हो गया हो, ये सिर्फ और सिर्फ इसी बात पर डिपेंड करता है कि आप किस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और आपका फाइनेंशियल कंडीशन क्या है। जो Indian Americans रहते हैं उनका जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो एज कंपेयर टू जो नेटिव अमेरिकन है उनसे कहीं ज़्यादा मजबूत है। तो यहाँ से भी मालूम पड़ता है कि जिस कम्युनिटी के पास पैसा होता है वो आपको इलेक्शन में फंड करता है, और जैसे ही आप इलेक्शन में आपको फंड्स मिलने शुरू होते हैं वैसे ही आप उस पैसे का जो यूटिलाइजेशन है वो आप एडवर्टीजमेंट या बहुत हद तक जो पब्लिक का मूड है उसको आप चेंज करने में इन्वेस्ट करते हैं। तो अगर इसको हम बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें तो ये सिर्फ और सिर्फ एक वोट पॉलिटिक्स है, और साथ में जो हिडन मैसेज है वो ये है कि चाहे आप माइनॉरिटी ग्रुप से बिलोंग करते हो या आप मेजॉरिटी ग्रुप से बिलोंग करते हो, अगर आपका पार्टिसिपेशन देश में नहीं है और किसी भी तरीके से आप अगर सफिशिएंट रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाते हैं खुद के लिए या देश के लिए, तो आपका रिस्पेक्ट वहां पे नहीं होने वाला है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.